CCLNK छेतर के KDH पर्योजनक खदान से सटे करकटा कॉलोनी में रहने वाले लोग आए दिन कई दुर घटनाओं के शिकार हो रहे हैं CCA परबंधन की लापरवाही के कारण खदान से सटे इलाकों में रोज कई तरह की घटनाएं हो रही है सुगरवार के सुबह में भी KDH खदान से सटे करकटा में रहने वाले सरोज कुमर पाठक के घर का छट गिर गया घटना को लेकर सरोज कुमर पाठक ने बताया कि सुबह में करीब 10 बजे बगल में इस्तित KDH खदान से जूर की आवाज आई जिसके बाद अस्थानी लोग खदान के और भागे तो पाया कि खदान का एक बड़ा हिस्सा धस चुका है वह इस घटना के समय उनके मकान का छद भी तीज आवाज के साथ गिर गया उन्होंने बताया कि उस समय घर के लोग दूसरे कमरे में काम कर रहे थे नहीं तो बहुत बड़ी दुरगटना घट सकती थी सरज कुमार पाठक ने कहा कि CCL परबंधन सिर्फ कोईले की उत्पादन और किस तरह से CCL लाब मेरा है इस पर ध्यान दिये हुए हैं लेकिन हम ग्रामिनों और प्रभावित्तों को मुआवजा देने तथा विस्थापित करने पर कोई पाहल नहीं कर रही है पुरू में भी कई बार परबंधन मुआवजा देने और ग्रामिनों को विस्थापित करने का आस्वासन दे चुकी है परन्तु अभी तक इस ओर कोई भी पहल होता नहीं दिख रहा है। अभी हमारे हैं परवधान है कि चार डिसमिल में भी सर्विस दिया जाता है। अब ऐसा इस्तिती आ गया है कि घर जो सब गिर रहा है। आज जो सो अभी घंटा पहले जो सब पूरा च्छत जो सो टेंडम गिर गए है। तो गए देखने तो देखे तो पूरा घर जो सो बैटे जा है। और पूरा जो सो इस्तिती जो सो यह दैमी है। आसपस रह रहे ग्रामिन दहसत में जीने को मजबूर है। उन्होंने पताया कि पूरो में कई बार छेतर में भूध हसान की घटना हो चुकी है जिसे लोगों को काफी नुक्सान पहुंच चुका है। खदान से सटे छेतर लगतार नीचे धसते जा रहा है जिसे कभी भी कोई बड़ी दुर घटना हो सकती है। उन्होंने पताया कि यहां रह रहे लोग प्रबंधन की लापरवाही के करण मौत के साए में जीने को मजबूर है। सुकरवार को भी भूध हजान के बाद जहां जमीन धस गई वही खदान से धुआ का गुबारा और धूल गर्द लोगों के घरों में जागुसा। हरेश सीन ने बताया कि खदान में आग लगी हुई है वही खदान से निकल रही जहरीली गैस से लोग कई गंभीर बिमारी के शिकार हो रहे हैं। करकटा के ग्राविनों ने CCL परबंधन से जल्द से जल्द मुवावजा दे कर सुरक्षित अस्थान पर विस्थापित करने की मांग की है। हम जो अभी खदान के जश्ट की नारे करकटा उत्री और पूरवी छोरपूर। यहां बाइंटरी दिया हुआ है जो देख रहे हैं भुधासान के चलते धस गया है नीचे आग लगा हुआ है। और गर्मी तो कैसे हम लोग बर्दास की है मुश्किल से दस डेक पर घर है। यह परचंड गर्मी और उसमें यह आग का लपट जहलते जहलते और जो अभी भुधासान आप इसमें देख रहे हैं इतना जबड़जस्त उड़ता है जो यह महाला पूरा ढख जाता है इसके पहले तो मेरा घर हरेश सिंग मेरा नाम है मेरा घर कड़ान में चला जाएगा। और फिर यह हैं यह महाला तो बाद में जाएगा है। इतना अग लगा हुआ है इतना दुमा इछ भीडियो है वह तो सब लोग देखते हैं किसी से चुपा हुगा नहीं है। तो समस्या तो क्राल है किया समाधान चाहते हैं अब हम लोग क्या समाधान कर रही है इसे आगे भी लोगों को पैसा दे दे करके हटाई है की हम मतलब कि यहां का नाफ्य वी हो चुका है कुछ लोगों को हम पैसा दे चुके इस पर क्या उचारा देखे परबंधन इससे पहले भी लोगों को करकटा में भी हटाई है एक लाख रूपया पर हेड़ देखरके तो जब यहां के लोग परबंधन से डिमांड करते थे जो नहीं हमको इतना दीजिए जो भी मांग पबलिक था तो परबंधन उस समय कहा करते यह कृब सबुत यह तो आप हमको सबुत दीजिए हम देंगे तो आप परफेक्ट सबूत है तो आपते तिन lorsqueक्व ढग भी शबंधन तो परहट आंक उसरे कह उतके सबूत और क्या हो सकता तो फबिक को कि भंशन ट्वर करेंगे तो परबंधन नहिं समझेगे पब्लिक तो मांग करते ही रहते हैं और करते हैं ही रहेगी तो उसको बेवस्था धंके चाहिए शुरू-सुरू में हम लोग बोले थे ज़े पैसा नहीं दीजिए प्राइबेट देखिया न सीसी एल भसा दीजिए तो उस पर तो कोई सुना ही नहीं पैसा देकर लोग के हटाने लगे तो परवंधन क्या करेगी कैसे करेगी हम लोग तो कहें नहीं सकते हैं आपके माध्यम से यह कितने समय धसा है यह वह जो वीडियो है उसमें टाइमिंग होगा प्र लगभग होई टाइम होगा उतना तो हम लोग पर देना है जैसे ही गुबार उठा फटा फटा आदमी जिसके कैमरा से हो सका दो चर आदमी खीचे बहुत आदमी के कैमरा नहीं चलाने आता है तो बढ़ियां से नहीं आया इनके असुख भिया कि कैमरा बढ़िया था इसे आया तो हम लोग किसको कहें हम लोग का बात तो पत्रकारे भाई सुनते हैं कि इसको कहने जाएंगे कोई सुनेने वाला नहीं है तो हम लोग आपके पास रखे हैं अब आप लोग किस धंग से प्रबंधन के अभी भी देख रहा है कैसा लहर मार रहा है तो गर्मी भी और लहर भी और मुधासान भी डड़ भी उपर से डस्ट भी अवसे साता है सर्दी खासी बीमारी पड़िवार को दमा के बीमारी है हुआ है दिन पड़ सान रहती है हम लोग जाएं तो कहां जाएं करें तो क्या करें अब प्रबंधन के ऊपर है और आप लोग हम लोग का आवाज है